हाय गाइस, आज के इस वाले वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा कि CT MRI की जो पैथोलॉजी है एज ए radiographer के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए, आप कौन सा बुक फॉलो कर सकते हो और क्या-क्या चीज़ें आपको सिंपल सी याद रखना है, ठीक है। देखो, जो पैथोलॉजी है वो ज़्यादातर radiologist की ज़रूरत पड़ता है, जो radiologist बनते हैं उनको ये सारे नॉलेज, कंप्लीट नॉलेज की ज़रूरत है। लेकिन एज ए radiographer आपको भी थोड़ा बहुत स्लाइटली Basic Pathology पता होनी चाहिए। कभी कभार ऐसा होता है, ऐसा सिचुएशन में आप हो कि आपको, अ, आपके आसपास में कोई radiologist नहीं है, या नाइट ड्यूटी में हो या ट्रॉमा में हो, ऐसा सिचुएशन में radiologist की प्रेजेंस नहीं है, तो आपको लगता है कि थोड़ा एडिशनल कुछ स्कैन ले, कुछ एडिशनल सीक्वेंस ले, कॉन्ट्रास्ट की ज़रूरत पड़ सकता है, radiologist की कंसल्टेशन करे radiologist से। ये सारे चीज़ों में आपको बहुत हेल्प होगा अगर आप ये थोड़ा बहुत पैथोलॉजी भी सीखेंगे, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को सिखाने की कोशिश करूँगा ये वाले बुक से, ठीक है। तो अगर आप लोगों के पास ये बुक नहीं है तो आप मेरे को मैसेज करिए, मैं आपको ये बुक दे दूंगा, ठीक है। ये बहुत ही बेहतरीन पीडीएफ है, इसमें सारा चीज़ डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। मैग्रो हिल एजुकेशन फाउंडेशन का है, आप देख लेना, जगन एम एलनानी एंड माइकल ग्रे का बुक है ये, ठीक है। और ये दोनों Radiology के प्रोफेसर से आप देख सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे इन्होंने एमआरआई क्या है, ct SCAN क्या है, कॉन्ट्रास्ट क्या है, ये सारे चीज़ें यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है, बेसिक चीज़ें क्या है। उसके बाद इन्होंने ब्रेन के बताया। तो आपको इस वाले बुक में जाना है, जैसे आपने ये जस्ट फॉर एग्जांपल आपने ये वाला पिक्चर निकाला है, तो इसमें acoustic neuroma, non contrast T one weighted axial images demonstrating the round intense mass of the left cerebropontine angle. तो कभी कभार ऐसा होता है कि एमआरआई सीपी एंगल, उस टाइम पे हमें क्या करना चाहिए, बहुत लोगों को पता नहीं होता एमआरआई सीपी एंगल का क्या मतलब। तो एमआरआई सीपी एंगल का मतलब होता है बेसिकली हम स्कल बेस का या इनर ईयर का स्कैन लेते हैं जहाँ पे सीपी एंगल में मास होने का चांसेस रहता है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आपको क्या करना है, ये वाला पीडीएफ को, ये जितने भी इमेजेस दिया हुआ है, इमेजेस की जो फिगर का मेंशन है वही पढ़ना है आपको, उसी को याद रखना, उसी से आपको बहुत हेल्प होने वाला है, ठीक है। जैसे astrocytoma, axial non CT head shows the low attenuation mass of the left temporal lobe surrounding oedema. यहाँ पे आप देख सकते हो एक लो एटेन्यूएशन एडिमा आपको दिख रहा है। उस सिचुएशन पे अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो, radiologist को आपने दिखाया, ये कभी कभार जरूरी ट्रीटमेंट की जो मतलब अर्जेंट ट्रीटमेंट, अर्जेंट नोटिस की भी जरूरत होता है। जैसे आप radiologist पेशेंट स्कैन के लिए आ रहा है तो आपने देखा, फिर आपने कंसल्टेंट को बताया कि आपका पेशेंट को ये है, तो जल्दी ट्रीटमेंट का भी प्रोसेस स्टार्ट होता है। तो ये सारा चीज़ें आपको बहुत हेल्प करता है इसमें, ठीक है। जैसे उसके बाद देखो कॉन्ट्रास्ट दिया है, कॉन्ट्रास्ट देने के बाद कितना अच्छे से हाईलाइट हो गया है। ये यहाँ पे भी आप देख सकते हो, post contrast axial T one images shows the enhance mass of the left temporal lobe. तो लेफ्ट टेम्पोरल लोब में कॉन्ट्रास्ट देने के बाद कितना बढ़िया मास दिख रहा है। यहाँ पे यहाँ पे भी दिख रहा है, आप देखो। तो ये जो बेसिक चीज़ें हैं, ये क्या चीज़ें हैं, कौन सी ट्यूमर है, कौन सा मास है और कौन सा हमें याद रखना चाहिए, कौन सा radiologist को याद रखना चाहिए, ये सारे चीज़ें एक बार बेसिक जो लोग डेडिकेटेड एमआरआई और सीटी radiographer हो, मैं उन लोगों के लिए कहूँगा कि ये वाला बुक जो है आपकी बेस्ट नॉलेज के लिए, आपकी नॉलेज को एनहेंस करने के लिए बेस्ट रहेगा, ठीक है। इसमें काफ़ी डिटेल दिया हुआ है, ऐसा नहीं सिर्फ ब्रेन, मैं अभी ब्रेन दिखा रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आ, पूरा होल बॉडी का फाइंडिंग्स और पैथोलॉजी के ऊपर इस बुक है पूरा, पर ये तो बस मैं आप लोगों को ब्रेन दिखा रहा हूँ, बाकी आगे भी बहुत कुछ है, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो वास्कुलर डिजीज, ये ऐसा कोई अगर आपने कोई नॉर्मल टी टू स्कैन लिया है और ब्रेन ऐसा दिख रहा है तो कुछ एबनॉर्मल है, इसका मतलब ये आपको ये एबनॉर्मलिटी क्या है, इसका फर्दर ट्रीटमेंट क्या है, ये सारा चीज़ें जानने की ज़रूरत नहीं है। ये एबनॉर्मलिटी है, ये आपको अर्जेंटली radiologist की नोटिस में आना है। ऐसा हो सकता है कि radiologist अभी एंड ऑफ द डे में है और वो कल सुबह या कल संडे है परसों आके रिपोर्ट करेंगे और पेशेंट को ये दो दिन नॉन ट्रीटमेंट में रहेगा, तो आपको ऐसा सिचुएशन पे आपको radiologist को बताना है, उनके कंसल्टेंट को बताना है कि ये देखिए ऐसा आप, मैंने ब्रेन स्कैन किया था, ये टी टू में ऐसा आ रहा है। एक प्रोफेशनल कम्युनिकेशन जो होती है वो आपको यहाँ पे करना पड़ेगा फाइंडिंग के साथ से। हो सकता है आप गलत भी हो, कभी कभार इससे पेशेंट को ट्रीटमेंट में, पेशेंट की जो मैनेजमेंट होता है उसमें बहुत फर्क पड़ता है, इससे बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है पेशेंट सर्विस केयर में। तो ये इसीलिए मैं आप लोगों को ये बुक सजेस्ट करना चाहूँगा। इस बुक में आप बहुत सारी चीज़ें इजीली लर्न कर सकते हो, ठीक है। ये ct SCAN के बारे में भी दिया हुआ है, ब्रेन, ब्रेन ही बहुत सारे पेजेस है कि ब्रेन खत्म नहीं होगा। उसके बाद स्पाइन है, जैसे कभी कभार हम देखते हैं, जैसे ये तो बहुत ओबीएस है, यहाँ पे स्पाइन फ्रैक्चर है, तो इसमें इसमें तो अर्जेंट ट्रीटमेंट की बहुत urgent life saving life threatening situation है, इसमें आपको radiologist को तुरंत बताना है, radiologist तुरंत कंसल्ट कंसल्टेंट को इन्फॉर्म करेंगे। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसे हैं, जैसे ये ये स्पाइन ट्यूमर है, जैसे यहाँ पे देख सकते हो ये स्पाइनल कॉर्ड को प्रेस कर रहा है, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं। आपको क्या करना है, बस ये वाला, जैसे post contrast T one weighted imaging shows the intense homogeneous enhanced mass at the level of T six T seven. तो ये इंटेंस इंटेंस होमोजेनियस एनहांसमेंट दे रहा है कॉन्ट्रास्ट में, मतलब ये कोई मास होगा। तो ये ऐसे बस आपको एक बार रीडिंग पढ़ना है और इस बुक को थोड़ा सा ये जो इमेजेस है फाइंडिंग है याद रखना है और आपकी प्रैक्टिस में इसको इम्प्लीमेंट करना है। जब भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो रियल लाइफ में सीटी कर रहे हो, एमआरआई कर रहे हो, डेडिकेटेड एमआरआई radiographer जो लोग हैं उन लोगों को पता होगा कि radiologist बहुत टाइम, बहुत समय radiologist क्या करते हैं, आपसे भी पूछते हैं भाई तूने कुछ देखा क्या, तेरे को कुछ लग रहा है क्या, आ, तेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। कभी कभी मैंने एक हॉस्पिटल में काम किया था इंडिया में, वहाँ पे बहुत अच्छे radiologist थे, वो मेरे को पूछते थे तुझे क्या लग रहा है, मतलब तेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या। हालांकि उनको पता है कि मैं एक सिर्फ एक radiographer हूँ, मैं सिर्फ स्कैन करता हूँ, फिर भी कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें आप पिक कर पाते हो वो नहीं पिक कर पाते। पर मैं ये नहीं करा कि आप radiologist बन जाए रिपोर्टिंग करने लगे, उनका जॉब उनको करने दे, आप उनको उनकी जॉब करने में अगर आपकी तरफ से कोई एक्स्ट्रा हेल्प अगर कर सकते हो प्रोफेशनली, वो उसमें ये बुक आपका हेल्प कर सकता है। ठीक है, तो पूरा बुक है इसमें अंदर। अगर आप लोगों को ऐसा ये बुक चाहिए तो फ्री में मैं दे दूंगा आपको। मैं, आप मेरे को लिंक्डइन पे मैसेज करिए, मैं आपको भेज दूंगा। ऐसे इन्फॉर्मेशन related videos वगैरह देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं लिंक पे डिस्क्रिप्शन पे सारा लिंक डाल रखा है, जाके चेकआउट कर सकते हो। मेरे चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब करो यार, लाइक शेयर करो। आप लोग लाइक शेयर बिल्कुल भी नहीं कर रहे हो, सिर्फ जिसकी ज़रूरत पड़ता है वो कमेंट करता है मेरे को ये चाहिए, मेरे को वो चाहिए, लेकिन आप जनरली थोड़ा लाइक शेयर करो यार, चैनल ग्रो नहीं हो पा रहा है जितना मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। Thank you very much, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पे।